जरूरी सूचना है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए, स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज का Android app Google Play Store में आ चुका है, उसको प्लीज तुरंत इंस्टॉल कर लीजिए। और अगर आप स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के सिर्फ ऐप से कोई भी कोर्स, कोई भी पीडीएफ परचेज करते हैं तो उसमें अप्लाई कूपन अगर आप ज्ञान सर जो है आप उसमें अप्लाई करते हैं, ये कूपन कोड है, तो उसमें 20% फीस तुरंत माफ हो जाएगी, मतलब 20% डिस्काउंट तुरंत उसमें लग जाएगा। ज्ञान सर लिखना है, नॉर्मली ज्ञान सर स्मॉल लेटर में है सब कुछ, कोई स्पेस नहीं, कोई कॉलम नहीं, सिर्फ Gyan sir, G Y A N S I R. इस तरह से अगर कूपन कोड लगाते हैं आप ऐप में बाई करने से पहले जो अप्लाई कूपन वाले में आता है तो 20% का डिस्काउंट तुरंत मिलेगा। वीडियो देखिए।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों Modern history का आज जो मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक हम लोग करने वाले हैं वो है भारत के वायसराय। ठीक है, भारत के वायसराय के शासनकाल में जितनी भी महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं उन सभी को आपके एग्जाम की दृष्टि से बहुत इंपॉर्टेंट है। सिर्फ जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं वही हम लोग देखेंगे आपके प्रीलिम्स के लिए, चाहे UPPCS का एग्ज़ाम हो चाहे RO ARO का एग्ज़ाम हो, दोनों ही के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेगा। तो स्टडी फॉर सिविल सर्विसेज के ऐसे ही पेड इनिशिएटिव को लगातार आप फॉलो करके हमारे पेड ग्रुप में भी तैयारी कर सकते हैं, जिसमें आपको ड-, जो डाउट ग्रुप होगा उसमें भी ऐड किया जाएगा। आप अपने डाउट्स पूछ सकते हैं 24/7 कभी भी। उसमें आपको पूरा स्टडी मटेरियल दिया जाएगा, टेस्ट सीरीज दी जाएगी, एक्सक्लूसिव वीडियोस क्लासेस दी जाएगी। डेली एक ही जगह जोड़ के आप कंप्लीट प्रिपरेशन कर सकते हैं दोस्तों। तो चलिए अपने वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा कि आप लोग पढ़ चुके हो कि जो पहला वायसराय था और लास्ट गवर्नर जनरल था लॉर्ड कैनिंग था। लॉर्ड कैनिंग क्या था? फर्स्ट वायसराय था, भारत का पहला वायसराय था पहला, और आखिरी गवर्नर जनरल भी था। जब विद्रोह खत्म होता है अठारह सौ सत्तावन वाला, तो इसी को वायसराय भी बनाया जाता है। भारत का भाई वायसराय अठारह सौ जो अट्ठावन का भारत सरकार अधिनियम आता है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया के 1858, इसके थ्रू आता है, है ना। तो इसके शासनकाल में क्या होता है, अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह होता है। अठारह सौ सत्तावन में कलकत्ता, मद्रास और बॉम्बे में तीन विश्वविद्यालय बनाए जाते हैं। ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म होके भारत सरकार मतलब ब्रिटिश क्राउन वो अपने ऊपर जिम्मेदारी ले लेता है भारत को देखने की। और अठारह सौ इकसठ का भारतीय परिषद अधिनियम भी इसी के शासनकाल में होता है। तो आपको इसका समय याद रखना है अठारह सौ छप्पन से बासठ, और अगर आज़ादी के बाद पूछता है वायसराय का तो अठारह सौ अट्ठावन से बासठ याद रख लो आप, ठीक है। इसके बाद आपको जो इम्पोर्टेंट है वो याद रखना है लॉर्ड जॉन लॉरेंस। इसका अठारह सौ चौंसठ से अठारह सौ उनहत्तर तक समय रहता है। कि कितना? अठारह सौ चौंसठ से उनहत्तर। क्या नाम है? Lord John Lawrence. इसके शासनकाल में इंपॉर्टेंट घटना ये होती है कि भूटान युद्ध होता है अठारह सौ पैंसठ में, कि भूटान युद्ध हो जाता है। दूसरा कलकत्ता, बॉम्बे और मद्रास, यहाँ पे उच्च न्यायालय की स्थापना होती है। तो आपको कंफ्यूज नहीं होता है, कलकत्ता, बॉम्बे, मद्रास। उच्च न्यायालय पूछेगा तो अठारह सौ पैंसठ में होगा लॉर्ड जॉन लॉरेंस की शासनकाल में। और अगर कलकत्ता, मद्रास, बॉम्बे में विश्वविद्यालय की स्थापना पूछेगा तो अठारह सौ सत्तावन बताओगे लॉर्ड कैनिंग में। ये दोनों में अंतर है, प्लीज़ इसको नोट करना, बहुत महत्वपूर्ण है ये। फिर अठारह सौ छिहत्तर से अठारह सौ अस्सी में लॉर्ड लिटन, अठारह सौ छिहत्तर से 1880 लॉर्ड लिटन आपको याद रखना है। ये महत्वपूर्ण है वर्नाकुलर प्रेस एक्ट के लिए, जो कि अठारह सौ अठहत्तर में आया था। फिर शस्त्र अधिनियम जो कि अठारह सौ अठहत्तर में आया है। दूसरा अफगान युद्ध जो है अठारह सौ अठहत्तर अस्सी में इसी के शासनकाल में होगा। और क्वीन विक्टोरिया ने केसरे हिंद या भारत की समाग सामग्री की उपाधि धारण की थी, सम्राज्ञी की, माफ़ कीजिएगा, भारत की सम्राज्ञी की उपाधि धारण करने वाली थी विक्टोरिया जी और केसरे हिंद की। कब? लॉर्ड लिटन के शासनकाल में। लॉर्ड लिटन का शासनकाल है कब तक? अठारह सौ छिहत्तर से अस्सी तक। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट इन्हीं के शासनकाल में आएगा, शस्त्र अधिनियम भी इन्हीं के शासनकाल में आएगा और दूसरा अफगान वॉर भी इन्हीं के शासनकाल में होगा, ठीक है, याद रखिएगा इसको। तो अभी तक आपने लॉर्ड कैनिंग पढ़ा छप्पन से बासठ, जॉन लॉरेंस पढ़ा चौंसठ से उनहत्तर, लॉर्ड लिटन पढ़ा छिहत्तर से अस्सी। अब जो दूसरा पढ़ना है वो है लॉर्ड रिपन 1880 से अठारह सौ चौरासी। लॉर्ड रिपन 1880 से चौरासी। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया इनके शासनकाल में अठारह सौ बयासी में, मतलब आया था लॉर्ड लिटन के में, रिपन ने उसको कैंसिल कर दिया, मतलब क्या करा इन्होंने, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को रिपील कर दिया, मतलब ख़त्म कर दिया इन्होंने। वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को ख़त्म करने वाला कौन था? लॉर्ड रिपन। लगाने वाला कौन था? लॉर्ड लिटन। रिपन का टाइम पीरियड अस्सी से चौरासी, लिटन का टाइम पीरियड छिहत्तर से अस्सी, याद रखिएगा इसको। और वर्नाकुलर प्रेस एक्ट आया कब? अठारह सौ अठहत्तर में, उसको ख़त्म करा गया अठारह सौ बयासी में। पहला कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी में आया, पहला कारखाना अधिनियम। स्थानीय स्वशासन पर सरकार का संकल्प अठारह सौ बयासी, स्थानीय स्वशासन पर सरकार का संकल्प अठारह सौ बयासी। इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ तिरासी चौरासी में होता है, इसी के शासनकाल में। इल्बर्ट बिल विवाद अठारह सौ तिरासी चौरासी, याद रखना। पहला कारखाना अधिनियम अठारह सौ इक्यासी, स्थानीय स्वशासन पर सरकार का संकल्प अठारह सौ बयासी। शिक्षा पर हंटर आयोग, ये भी अठारह सौ बयासी में आएगा, लॉर्ड रिपन के शासनकाल में हंटर आयोग अठारह सौ बयासी। फिर अगला जो आपको याद रखना है बहुत ही इंपॉर्टेंट, लॉर्ड डफरिन भैया बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, इनके टाइम में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना हो गई थी, इसलिए ये और इंपॉर्टेंट है। ए ओ ह्यूम ने करी थी, अगर आपको याद हो। कांग्रेस की स्थापना किसने करी थी? ए ओ ह्यूम ने। और तीसरा बर्मा युद्ध जो अठारह सौ पिचासी छियासी में हुआ था, वो भी लॉर्ड डफरिन के शासनकाल में हुआ था। लॉर्ड डफरिन का भी टाइम चौंतीस, अठारह सौ चौरासी से अट्ठासी, ठीक है। फिर लॉर्ड लैंसडाउन की बात करें तो अट्ठासी से चौरानवे इनका टाइम पीरियड है। लॉर्ड लैंसडाउन, क्या नाम है? लॉर्ड लैंसडाउन। इनके शासनकाल में कारखाना अधिनियम आएगा, भारतीय परिषद अधिनियम आएगा और डूरंड आयोग की स्थापना होगी, ठीक है। सबसे महत्वपूर्ण ये डूरंड आयोग जो बना था आपका अठारह सौ तिरानवे में, जो डूरंड ये था अफगानिस्तान और पाकिस्तान इनके बीच में बाउंड्री डिवाइड कर रहा था। मतलब पहले तो अफगानिस्तान और इंडिया के बीच में था, अब तो पाकिस्तान बन गया तो उधर आ जाएगा, है ना। तो लॉर्ड लैंसडाउन का टाइम पीरियड अट्ठासी से चौरानवे, कारखाना अधिनियम आया, भारतीय परिषद अधिनियम आया और डूरंड आयोग की स्थापना हुई है। फिर लॉर्ड कर्जन की बात करें अगर, इनका भी समय काफ़ी महत्वपूर्ण है, अट्ठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। लॉर्ड कर्जन अट्ठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच।
इनके शासनकाल में क्या क्या हुआ? पहली चीज़, पुलिस आयोग की नियुक्ति हुई। क्या हुई? पुलिस आयोग की नियुक्ति हुई 1902 में। विश्वविद्यालय आयोग की नियुक्ति हुई 1902 में। पुलिस आयोग, विश्वविद्यालय आयोग, भारतीय विश्वविद्यालय अधिनियम और बंगाल विभाजन। अगर मैं आपको इन शॉर्ट कहूँ तो सबसे महत्वपूर्ण ये है कि बंगाल विभाजन जो 1905 में हुआ, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट यही है, लॉर्ड कर्जन द्वारा करा गया था। इसका टाइम पीरियड जरूर याद रखना, अठारह सौ निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच। अब कर्जन के बाद आते हैं लॉर्ड मिंटो टू उन्नीस सौ पाँच से दस। लॉर्ड मिंटो टू उन्नीस सौ पाँच से दस। अब इनके शासनकाल में स्वदेशी आंदोलन होगा 1905 से 11 में। क्यों? क्योंकि बंगाल विभाजन हो गया है और बंगाल विभाजन लॉर्ड कर्जन करता है 1905 में। ठीक है, तो 1905 से 11 लॉर्ड मिंटो टू स्वदेशी आंदोलन चलता है बंगाल विभाजन के खिलाफ। सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन हो जाता है 1907 में, जिसको सूरत स्प्लिट कहते हैं, जिसमें मॉडरेट और एक्सट्रीमिस्ट मतलब नरमपंथी और चरमपंथी, ये दोनों का विभाजन होता है इसी के शासनकाल में। मुस्लिम लीग की स्थापना 1906 में होती है इसी के शासनकाल में। किसके? Lord Minto two, Lord Minto two, Lord Minto two, ठीक है। और मॉर्ले मिंटो जो सुधार आता है जिसमें मुस्लिमों के लिए अलग निर्वाचन आयोग की स्थापना करी जाती है, मतलब निर्-, पृथक निर्वाचन की व्यवस्था की जाती है कि मुस्लिम को मुस्लिम चुनेगा, ये मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म 1909 में आता है इसी के शासनकाल में। किसके? लॉर्ड मिंटो टू, 1905 से 10। फिर लॉर्ड हैडिंग टू की बात करते हैं। लॉर्ड हैडिंग टू 1910 से 1916। लॉर्ड हैडिंग टू कब आता है? 1910 से 16। तो बंगाल विभाजन को रद्द करता है लॉर्ड हैडिंग। कौन करता है? Lord Hardinge. बंगाल विभाजन करता कौन था? करता था भाई कर्जन ने, लॉर्ड हैडिंग ने इसको खत्म कर दिया था। ऐसे ही बंगाल में द्वैत शासन किसने लगाया था? रॉबर्ट क्लाइव ने। हटाया किसने था आपके? वॉरेन हेस्टिंग ने, ठीक है। दूसरा, कलकत्ता से राजधानी का भी ट्रांसफर हो गया था 1911 में लॉर्ड हैडिंग टू के ही शासनकाल में, ठीक है। 1910 से 16 इसका शासनकाल याद रखना। कलकत्ता से दिल्ली राजधानी स्थानांतरित हुई 1911 में और बंगाल विभाजन भी अंत हुआ। हिंदू महासभा की स्थापना 1915 में भी लॉर्ड हैडिंग टू के शासनकाल में हुई। किसकी? हिंदू महासभा। इसके बाद आपको याद रखना है लॉर्ड चेम्सफोर्ड 1916 से 21। कौन? Lord Chelmsford. Lord Chelmsford. Lucknow संधि हुई पहली चीज़ 1916 में इन्हीं के शासनकाल में, लॉर्ड चेम्सफोर्ड। चंपारण सत्याग्रह गांधी जी द्वारा जो पहला सत्याग्रह हुआ वो लॉर्ड चेम्सफोर्ड के ही शासनकाल में हुआ। चंपारण है, खेड़ा सत्याग्रह है, अहमदाबाद मिल स्ट्राइक, ये तीनों इसी के में हो जाएगी। मॉन्टेग्यू अगस्त घोषणा भी इसी के शासनकाल में आएगी। भारत सरकार अधिनियम भी इसी के शासनकाल में होगा। रॉलेट एक्ट और जो जलियांवाला बाग हत्याकांड है वो भी इसी के शासनकाल में होगा। असहयोग और खिलाफत आंदोलन की शुरुआत भी लॉर्ड चेम्सफोर्ड के शासनकाल में होगी। तो बहुत इंपॉर्टेंट है 1916 से 21, क्योंकि बहुत महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं इसके शासनकाल में।
अगला है 1921 से 26 लॉर्ड रीडिंग। लॉर्ड रीडिंग 1921 से 26। चौरी चौरी घटना होती है 1922 में इसी के शासनकाल में। प्लीज़ इन घटनाओं को याद रखिएगा। असहयोग आंदोलन को वापस भी लिया जाता है 1922 में इसी के शासनकाल में। स्वराज पार्टी की जिस स्थापना होती है सी आर दास वगैरह के द्वारा, वो भी इसी के शासनकाल में होती है। काकोरी ट्रेन जो डकैती होती है 1925 में, वो भी लॉर्ड रीडिंग के शासनकाल में होती है। एक बार फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं। लॉर्ड कैनिंग अठारह सौ अट्ठावन से बासठ याद रख लो, क्योंकि पहला वायसराय का टेन्योर ये था, नहीं तो इससे पहले तो ये गवर्नर जनरल था। लॉर्ड जॉन लॉरेंस अठारह सौ चौंसठ से उनहत्तर याद रखो। लॉर्ड लिटन छिहत्तर से अस्सी याद रखो। फिर अस्सी से चौरासी लॉर्ड रिपन, चौरासी से अट्ठासी लॉर्ड डफरिन, फिर अट्ठासी से चौरानवे लॉर्ड लैंसडाउन, फिर निन्यानवे से उन्नीस सौ पाँच आपका लॉर्ड कर्जन, उन्नीस सौ पाँच से दस आपका लॉर्ड मिंटो टू, फिर दस से सोलह लॉर्ड हार्डिंग टू, सोलह से इक्कीस लॉर्ड चेम्सफोर्ड, उन्नीस सौ इक्कीस से छब्बीस लॉर्ड रीडिंग। फिर आता है आपका लॉर्ड इरविन, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई महत्वपूर्ण घटनाएं इन लोग के शासनकाल में होती है। लॉर्ड इरविन का टाइम पीरियड 1926 से 31। तो सबसे पहले साइमन कमीशन भारत आता है इसी के शासनकाल में लॉर्ड इरविन के। हरकोट बटलर भारतीय राज्य आयोग 1927 में इसी के शासनकाल में बनता है। बटलर आयोग किसके शासनकाल में बनता है? इरविन के शासनकाल में 1937। तो बस ये याद रखो भाई, बटलर आयोग कब बना और इसका टाइम पीरियड लिंक कर लो भाई, है ना। तो इरविन का टाइम पीरियड छब्बीस से इकतीस। नेहरू रिपोर्ट कब आती है? 1928। दीपावली घोषणा उन्नीस सौ उनतीस में होती है। और वहीं कांग्रेस का जो लाहौर अधिवेशन है जिसमें पूर्ण स्वराज का संकल्प करा जाता है, उन्नीस सौ उनतीस में होता है, ठीक है। तो उस टाइम भी यही इरविन होता है वायसराय। दांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन 1930 में होता है दांडी मार्च और सविनय अवज्ञा आंदोलन, तब भी यही वायसराय होगा। पहला गोल मेज सम्मेलन जो है वो भी इसी के शासनकाल में होगा 1930 में, और गांधी इरविन पैक्ट साइन होगा 1931 में, ठीक है। तो काफ़ी महत्वपूर्ण घटनाएं लॉर्ड इरविन के शासनकाल में घटती हैं। आपको बस ये सारे ईयर्स याद रखने हैं, एग्जाम में आपसे डायरेक्ट सवाल पूछेगा, ठीक है, और आपको इनका टाइम पीरियड याद रखना। हो सकता है आपसे डायरेक्ट यही पूछ ले गांधी इरविन पैक्ट कब आया, तो आप टाइम बता दोगे। तो ये दोनों ही महत्वपूर्ण हैं, इनके शासनकाल, इनके शासनकाल में होने वाली घटनाएं ऐसे पूछ सकता है, या आपसे अलग भी ऐसे पूछ सकता है ये इंपॉर्टेंट घटनाओं को, या डायरेक्ट पूछ लेगा इनका टाइम पीरियड बताओ वायसराय का। अगला फिर आता है लॉर्ड विलिंगडन 1931 से 36। विलिंगडन का कब है? 1931 से 36 लॉर्ड विलिंगडन। सांप्रदायिक अधिनिर्णय 1932 इसी के शासनकाल में होगा। दूसरा और तीसरा जो गोल मेज सम्मेलन है, राउंड कॉन्फ्रेंस है, वो भी किसे इसी के शासनकाल में आता है। पूना पैक्ट जो साइन होता है 1932 में, इसी के शासनकाल में होगा पूना पैक्ट। कौन? लॉर्ड विलिंगडन, लॉर्ड विलिंगडन, ठीक है। और भारत सरकार अधिनियम 1935 भी इसी के शासनकाल में आती है, लॉर्ड विलिंगडन के।
चलिए, फिर आता है आपका लॉर्ड लिनलिथगो भैया, लॉर्ड लिनलिथगो। अब आप जैसा कि आपको पता है विश्व युद्ध दूसरा शुरू हो गया होगा, तो द्वितीय विश्व युद्ध जो है वो शुरू होने के बाद कांग्रेस के मंत्रियों का इस्तीफा जो है वो इसी के शासनकाल में हुआ। त्रिपुरी संकट और फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनतालीस में होता है। पहले तो ये समय याद रखना, फॉरवर्ड ब्लॉक का बनता है उन्नीस सौ उनतालीस में, त्रिपुरी संकट उन्नीस सौ उनतालीस में, तब लॉर्ड लिनलिथगो ही होता है वायसराय। मुस्लिम लीग का लाहौर संकल्प, मुसलमानों के लिए एक अलग राज्य की मांग जिसको कहते हैं, 1940 में आया था अगस्त ऑफर, उसके बाद आएगा 1940 में अगस्त ऑफर। भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन 1941 में हो जाएगा, भारतीय राष्ट्रीय सेना का गठन। क्रिप्स मिशन 1942 में आएगा और भारत छोड़ो आंदोलन भी 1942 में आएगा। तो क्रिप्स मिशन 1942, भारत छोड़ो आंदोलन 1942, भारतीय राष्ट्रीय जो सेना उसका गठन 1941, अगस्त प्रस्ताव 1940, मुस्लिम लीग का लाहौर संकल्प 1940, फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन उन्नीस सौ उनतालीस, त्रिपुरी संकट उन्नीस सौ उनतालीस। ठीक है, तो ये याद रखिएगा आप। फिर 1944 से सैंतालीस लॉर्ड वेवेल आता है, 1944 से सैंतालीस लॉर्ड वेवेल। अब लॉर्ड वेवेल के शासनकाल में एक तो सी राजगोपालाचारी या सी आर फॉर्मूला आता है 1944 में। क्या आता है? सी राजगोपालाचारी या सी आर फॉर्मूला। दूसरा वेवेल योजना और शिमला सम्मेलन होती है 1942 में। क्या होता है? वेवेल योजना और शिमला सम्मेलन 1942 में। कैबिनेट मिशन 1946 में आता है, एक महत्वपूर्ण घटना यह है, कैबिनेट मिशन 1946। प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस होता है 1946 में, प्रत्यक्ष कार्यवाही दिवस। और क्लीमेंट एटली द्वारा भारत में ब्रिटिश शासन की समाप्ति की घोषणा उन्नीस सौ सैंतालीस में होती है। क्या? क्लीमेंट एटली द्वारा शासन मतलब ब्रिटिश शासन की समाप्ति की घोषणा उन्नीस सौ सैंतालीस। लॉर्ड वेवेल चौवालीस से सैंतालीस। अगला लॉर्ड माउंटबेटन भैया, जो अंतिम होते हैं एक तरह से भाई, क्योंकि फिर भारत की आज़ादी मिल जाती, तो लॉर्ड माउंटबेटन जो है आज़ाद भारत के कह सकते हो आप, पहले वायसराय होते हैं आज़ाद भारत के, जो जून थर्ड प्लान उन्नीस सौ सैंतालीस में इन्हीं के शासनकाल में आता है। रेडक्लिफ आयोग भी इन्हीं के शासनकाल में बनेगा। भारत को स्वतंत्रता इन्हीं के शासनकाल में मिलेगी। और स्वतंत्र भारत के पहले भारतीय वायसराय जो कि 1948 से 50 तक रहेंगे, इसके बाद वायसराय का पद खत्म होकर राष्ट्रपति का पद आएगा। तो ये कौन होते हैं? सी राजगोपालाचारी 1948 से 50, भारत के अंतिम गवर्नर जनरल और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल भी कह सकते हो, भारत के अंतिम और प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल। 1950 में यह पद फिर समाप्त कर दिया जाएगा। तो ये वायसराय आपको प्लीज़ याद रखने, इतने ही वायसराय और ये सारे जो इनके शासनकाल में महत्वपूर्ण घटनाएं हुई हैं, इनका समय जरूर याद रखना।